मुगल शासन जो है वो आप आ, कोई भी कोई भी एग्जाम आप देने जाते हैं तो वहाँ पे दिल्ली सल्तनत और मुगल शासक जो है ना वो आपको पढ़ के जाना ही होता है। अगर आपको मुगल शासन काल जो है वो अच्छे से समझना है तो आपको दिल्ली वंश जो है वो अच्छे से समझना पड़ेगा या दिल्ली सल्तनत जो है वो अच्छे से समझना पड़ेगा। तो उसी के साथ आज की ये क्लास जो है ना वो यहाँ पे शुरू कर रहे हैं। देखिए सबसे पहली बात तो ये कि दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत आती हैं पूरी की पूरी पांच डायनेस्टी, यानी कि फाइव डायनेस्टी जो कि शुरू हो जाती है मामलूक वंश के साथ, है ना। तो यही शुरू करें एक बार, उससे पहले थोड़ा ग्राफिकली समझते हैं और मैप के थ्रू समझते हैं। 6 पीएम पे आपकी क्लास जो है वो आपकी अनअकैडमी के स्पेशल सेशंस जो है होते हैं, जहाँ पे 6 बजे मैं आपको साइंस का ग्रुप डी का प्रीवियस ईयर पेपर जो है ना वो कराने वाली हूँ, जिसमें कि आपके बहुत इंपॉर्टेंट साइंस के क्वेश्चन या पैटर्न जो है ना वो आपको समझ आएगा। और 7 पीएम पे मैं आपको gk के एमसीक्यूज या कि gk का टेस्ट जो है वो कराता है। ये वाली क्लास आपकी पोल पे होती है, यहाँ पे आप अपना ना रिजल्ट देख सकते हो कि अगर मैं आ, आज की डेट में जाके साइंस के 30 क्वेश्चन अटेंड करूं तो कितने मार्क्स जो है वो मेरे यहाँ पे आने वाले हैं। तो ये दो क्लासेस जो है ना वो आपकी यहाँ पे कंप्लीट करनी है। प्लस क्लासेस जो है वो आपकी अनअकैडमी पे चल रही है आपकी, राइट। और उसके अलावा शिप्रा 10 कोड यूज करके आप अनअकैडमी के किसी भी क्लास के लिए या किसी भी सब्सक्रिप्शन के लिए शिप्रा 10 कोड यूज कर दीजिए, जिसमें आपको एग्जैक्टली 10% का एडिशनल बेनिफिट भी मिलेगा। साथ में ऑन गोइंग जितने भी आपके लिए और भी कुछ रिपरकशंस या जो भी और चीजें होंगी ना वो भी आपको इसलिए अवेल यहाँ पे हो जाएंगी। तो इसी पूरे शासन काल को लर्न करते हुए देखिए, पहले तो दिल्ली डायनेस्टी की जो स्थापना हुई थी या दिल्ली डायनेस्टी की जो शुरुआत हुई है ना वो हुई है आपकी अफगान से। अफगान से कैसे, ऐसे कैसे, तो आपको पता है कि सबसे पहले भारत के अंदर जो है ना अल्पतगीन जो कि गजनवी का फाउंडर या गजनवी वंश का शासन काल था, उनके वहां से मोहम्मद गजनी जो है वो भारत में आता है। मोहम्मद गजनी भारत में 17 बार जो है वो इन्वेजन करता है। उसके बाद मोहम्मद गौरी आता है जो कि 1191 और 1192 के तराइन के जो युद्ध है ना वो लड़ रहा है। इसी मोहम्मद गौरी के चार गुलाम हुआ करते थे जिनका नाम था तियाजुद्दीन याल्दोस, कुतुबुद्दीन ऐबक, नसरुद्दीन कुबाचा और बख्तियार खिलजी। ये वही बख्तियार खिलजी है जिसने भारत के अंदर आके जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं, नालंदा यूनिवर्सिटी, तक्ष तक्षशिला, विक्रमशिला, सारी यूनिवर्सिटी को ध्वंस किया। किसके द्वारा? बख्तियार खिलजी के द्वारा। और यहीं पे आपको दूसरा गुलाम जो है वो नजर आएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक। ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला, गजनवी वंश का जो संस्थापक था उसी के ही रूलर थे मोहम्मद गजनी और मोहम्मद गौरी, ठीक है। अब इस मोहम्मद गौरी के चार गुलाम थे जिसमें तियाजुद्दीन याल्दोस, कुतुबुद्दीन ऐबक, नसरुद्दीन कुबाचा और बख्तियार खिलजी। इसमें से बख्तियार खिलजी और कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम आपको पता है। बख्तियार खिलजी भारत में आके सारी यूनिवर्सिटीज को नष्ट कर रहा है और कुतुबुद्दीन ऐबक भारत के अंदर आके शासन जो है वो स्थापित कर रहा है। मोहम्मद गौरी और गजनवी का कभी भी ये मोटिव नहीं था कि वो भारत में आके क्या करेंगे, भारत के अंदर आके अपनी जो सरकार है या सत्ता जो है वो बनाएंगे। गौरी और गजनवी का मेनली यही था, यहाँ पे मेनली उनका जो मोटिव था वो था यहाँ से पैसा लूट के जाना या यहाँ से धन जो है ना वो बहुत सारा लूट के जाना। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक इस चीज के अगेंस्ट जाके भारत के अंदर सत्ता स्थापित करता है और कुतुबुद्दीन ऐबक क्योंकि गुलाम था इसीलिए पहली डायनेस्टी जो भारत की दिल्ली सल्तनत की बनती है वो थी यहाँ पे गुलाम वंश यानी कि स्लेव डायनेस्टी। ऐबक के द्वारा शुरू किया गया था जो कि खुद मोहम्मद गौरी का गुलाम है, इसलिए इसको हम मामलूक वंश के नाम से जानते हैं। मामलूक भी करके याद रखिए, मामलूक डायनेस्टी के नाम से जाना जाता है, गुलाम वंश के नाम से जाना जाता है और स्लेव डायनेस्टी के नाम से जाना जाता है। ये स्लेव डायनेस्टी पूरे 100 साल भारत में पूरे नहीं की थी, 84 इयर्स तक ये भारत के शासन पे या दिल्ली के सल्तनत पे राज करती थी। इल्तुतमिश यहाँ का सबसे बड़ा राजा, यानी कि अगर आपसे स्लेव डायनेस्टी पूछा जाए, स्लेव डायनेस्टी का सबसे इंपॉर्टेंट राजा इल्तुतमिश था और इल्तुतमिश खुद कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, ऐबक खुद मोहम्मद गौरी का गुलाम था, इसीलिए इल्तुतमिश को ना गुलामों का गुलाम कहा जाता था, है ना, स्लेव ऑफ द स्लेव्स कहा जाता था। हालांकि स्लेव डायनेस्टी बहुत ही शानदार तरीके से इल्तुतमिश के दौरान जो है वो फैली थी। कुतुब मीनार का निर्माण जो है उसी साइड, उसी तरफ कराया गया था। भारत सरकार की या भारत देश की सरकार में पहली बार कोई महिला सल्तनत जो बनती है वो भी इसी गुलाम वंश की थी, रजिया सुल्तान, जिसकी हत्या कर दी जाती है। और यहाँ पे आखिरी जो है ना वो क्यूमरस करके आपको याद रखना है। कौन आखिरी जो है वो क्यूमरस। दिल्ली सुल्तान, दिल्ली सल्तनत के बाद जो डायनेस्टी आती है उसको खिलजी शासक बोलते हैं या खिलजी वंश के नाम से जानते हैं। 1219 में क्यूमरस को हराया जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने और 1320 तक ये यहाँ पे भारत के अंदर खिलजी वंश की स्थापना होती है। हालांकि ये टाइम पीरियड सिर्फ 30 साल का था, जिसमें से सबसे ज्यादा टाइम जो है वो अलाउद्दीन खिलजी की सरकार का रहता है। लेकिन ये ऐसा शासक था जिसने सुदूर दक्षिण और सुदूर उत्तर तक जाके अपना प्रभुत्व जो है या अस्तित्व जो है वो स्थापित किया। इसी दौरान मलिक कफूर नाम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेनापति आता है और गोलकुंडा की खानों से निकला हुआ हीरा, जिसको हम कोहिनूर के नाम से जानते हैं, वो कोहिनूर पहली बार अगर किसी राजा के हाथ में पड़ा था या किसी शासक के हाथ में पड़ा था वो था अलाउद्दीन खिलजी। मलू मलिक कफूर गोलकुंडा की खानों से निकाल के या उन उधर से लेके सीधा अलाउद्दीन खिलजी के हाथ में दिया था। अलाउद्दीन खिलजी की मार्केट पॉलिसी आज भी पढ़ी जाती है, अपने समय से बहुत आगे थी उसकी पॉलिसी और दो चीजों पे चलती थी, एक तो पैसा और दूसरा डर। पैसा लोगों का खत्म कर दो और डर जो है वो बढ़ा दो।
मार्केट पॉलिसी अलाउद्दीन खिलजी की। इसका आखिरी शासक जो है वो नसरुद्दीन खुसरो जो है वो बोला जाता है यहाँ पे, नसरुद्दीन खुसरो। खुसरो के बाद गयासुद्दीन तुगलक ने नसरुद्दीन खुसरो को हरा के तुगलक डायनेस्टी यानी कि तुगलक वंश की स्थापना की। ये डायनेस्टी बहुत ही अच्छे से और लंबे समय के लिए चलती है, तकरीबन तकरीबन 93 इयर्स के लिए, 1320 से लेके 1413 तक ये पूरी की पूरी सल्तनत जारी है, जिसमें गयासुद्दीन तुगलक इसका स्थापना या फाउंडर बोला जाता है, स्थापक बोला जाता है। मोहम्मद बिन तुगलक वाइस फूल होने के बाद भी यहाँ का सबसे इंपॉर्टेंट शासक है। मोहम्मद बिन तुगलक की जो चीजें हैं, देखिए एक्सपेंडेबल, देखो खिलजी वंश से ज्यादा एक्सपेंड है ये आपका तुगलक वंश। तुगलक वंश का सबसे इंपॉर्टेंट राजा जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक। कई गलतियां उसके द्वारा की गई, लेकिन despite of that thing he is regarded as the wisest king of the Delhi Sultanate, right? Firoz Shah Tughlaq, Ghiyasuddin Tughlaq, Abruk Shah, Muhammad Shah, Alauddin Sikandar, Nasiruddin Muhammad Shah और नसरुद्दीन शाह। सबसे इंपॉर्टेंट मैंने क्या बताया आपको, मोहम्मद बिन तुगलक जो कि सबसे इंपॉर्टेंट। तुगलक डायनेस्टी ने भारत के अंदर सिंचाई या इरिगेशन जो है ना उसकी स्थापना की। हर डायनेस्टी के द्वारा कुछ ना कुछ दिया, दिया जा रहा है। जैसे चालीसा की बात करें, चालीस मिनिस्टर तो स्लेव डायनेस्टी। अगर हम आ, खिलजी वंश की स्थापना की बात करें तो मार्केट पॉलिसी खिलजी वंश की सबसे अच्छी थी। तुगलक डायनेस्टी की इरिगेशन या सिंचाई जो है जो सबसे ज्यादा मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा बनवाई गई, एमबीटी। सैयद डायनेस्टी और लोधी डायनेस्टी बहुत ही छोटी छोटी डायनेस्टी थी, काफी ज्यादा एक्सपेंड भी नहीं की और बहुत लंबे समय तक चली भी नहीं। सैयद डायनेस्टी में खिज्र खान जो है वो सैयद डायनेस्टी का आपका फाउंडर बोला जाता है, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह और अलाउद्दीन आलम शाह। लोधी डायनेस्टी जो है वो 1551, 1451 से लेके 1526 पे खत्म हो जाती है। 1526 पे इब्राहिम लोधी को बाबर के द्वारा हराया जाता है, जो कि पानीपत की पहली लड़ाई के नाम से जानी जाती है, 1526। इसी के बाद लोधी डायनेस्टी खत्म हो जाती है और मुगल शासन जो है वो शुरू हो जाता है। तो टेक्निकली या आइडियली देखा जाए यहाँ पे तो मामलूक वंश का अगर हम 1206 से शुरू करें, 1206 से 1526 तक ये पांच डायनेस्टी जो है वो अपना आधिपत्य भारत में जमाती हैं, जिसमें से अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो लगभग लगभग 320 साल का पूरा टाइम पीरियड है। 320 साल काफी लंबा टाइम पीरियड होता है। आज मैं आपको इसके कॉमन क्वेश्चंस जो है ना उनके आंसर्स पूछ रही हूँ। कल से हर एक डायनेस्टी का इंडिविजुअली 20-20 क्वेश्चन कर लेंगे, 25-25 क्वेश्चन कर लेंगे। जैसा पहला क्वेश्चन है ना उसका आंसर दीजिए। Which sultan, which sultan of Delhi died while playing the Chaugan? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आपको आज के 30 के 30 क्वेश्चन में से ना कम से कम 26 क्वेश्चन के आंसर पता होना चाहिए। चलिए फटाफट बताइए। अब ये रैपिड फायर Session है 30 क्वेश्चन का। दिल्ली के किस सुल्तान की मृत्यु चौगान खेलते समय हो जाती है। अच्छा, इनके थ्योरी पूरी आपको मिल जाएगी, मैं इसलिए टॉपिक वाइज कल से शुरू करूंगी ताकि आज आप पूरी थ्योरी पढ़ लो और उसके बाद स्लेव डायनेस्टी जब हम शुरू करें तो आपके पास यहाँ पे ना स्लेव डायनेस्टी पढ़ा होना चाहिए ताकि आपको मैं भी चीजें पूछ सकूं और कुछ भी रहता है आपको सारा कुछ याद रहना चाहिए। स्लेव डायने-, ये चौगान खेलते समय स्लेव डायनेस्टी की जो शुरुआत की गई थी कुतुबुद्दीन ऐबक, उसी के द्वारा ये स्लेव डायनेस्टी जो है ना उसको शुरू किया गया था और चौगान खेलते समय उन्हीं की मृत्यु यहाँ पे हो जाती है, जिसके बाद इल्तुतमिश बड़े शासक के रूप में उभरते हैं। तुर्कुन, तुर्के चहलगान का क्या मतलब है? तुर्के चहलगानी का मतलब क्या है? Group of 40 minister, 40 ruling elite, 40 Islamic representatives या नन ऑफ द अबव। तुर्के चहलगानी का मतलब क्या है? 40 सत्तारूढ़ कुलीन वर्ग, है ना। तो इल्तुतमिश के ऊपर बहुत ही ज्यादा, इल्तुतमिश नहीं बनाया था चालीस चालीसा जो है ना, और खत्म किसने की थी भाई? बलबन ने इसको खत्म कर दिया था। बलबन को ये कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया और रजिया सुल्तान से ये लोग हमेशा गुस्सा रहते थे क्योंकि इनको लगता था कि औरत कैसे किसी गद्दी पे सल्तनत की बैठ सकती है। तो रजिया सुल्तान और चालीसा जो थी ना उनकी हमेशा लड़ाई हुई। इल्तुतमिश जो है उन्होंने बनाया और बलबन ने ये चालीसा की जो प्रथा है ना उसको पूर्णतः रूप से खत्म कर दिया। स्लेव ऑफ अ स्लेव किसको बोला जाता है? Who amongst the following is known as slave of a slave? बताइए, गुलामों का दास या दास का दास किसको बोलते हैं? Group of 40 ruling elite, बस इतना लर्न करिए। अब ये बताइए, गुलामों का गुलाम यानी कि स्लेव ऑफ द स्लेव किसको बोलते हैं? Who is regarded as the slave of the slave? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। स्लेव ऑफ द स्लेव किसको बोल दिया जाता है? इल्तुतमिश, मोहम्मद इल्तुतमिश स्लेव डायनेस्टी का आइडियली तीसरा रूलर है ये, है ना। 1210 से 1236 के बीच में इसने राज किया, 1210 से लेके 1236 इल्तुतमिश डायनेस्टी से बिलोंग करता है और ये सुल्तान मोहम्मद गौरी का गुलाम था, इसीलिए इसको हम सुल्तान मोहम्मद गौरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, इसलिए स्लेव ऑफ द स्लेव कहा जाता है। Delhi sultanate के निम्नलिखित में से किसने नियमित मुद्रा जारी करने के लिए और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? तो पहली बार इस पूरे शासनकाल के अंदर किसने दिल्ली को अपनी कैपिटल जो है वो घोषित किया? बताइए। ये पहले राजा है, जो आंसर आप दोगे वो पहले राजा हैं जिन्होंने दिल्ली को अपनी राजधानी जो है वो घोषित किया। यहीं से आपका दिल्ली जो है ना इंपॉर्टेंट सेंटर जो है वो बन जाता है और फिर दिल्ली के लिए ही लोग ना लड़ाई करने लगते हैं। इसमें भी आप इल्तुतमिश करके याद रखिए, इल्तुतमिश, इल्तुतमिश जो है ना इनके द्वारा 1236 हम सिर्फ इल्तुतमिश की बात कर रहे हैं भाई, यहाँ पे बल, इल्तुतमिश ही याद रखिए। इल्तुतमिश के द्वारा दिल्ली को अपनी राजधानी घोषित पहली बार किया जाता है। दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तान में से किसने ब्लड एंड आयरन पॉलिसी को अपनाया, यानी कि रक्त और लोहे की नीति जो है ना अपनाई, किसके द्वारा अपनाया गया? Blood and iron policy. Delhi Sultanate के किस राजा ने ब्लड और आयरन पॉलिसी जो है वो अपनाई थी? तो अगेन आपको आंसर क्या देना है यहाँ पे, बलबन, जिसने चालीसा को खत्म किया और स्लेव डायनेस्टी के रूलर के रूप में यहाँ पे जाना जाता था। नाइन्थ सुल्तान था ये बलबन। अगर आपसे पूछे स्लेव डायनेस्टी के कौन से नंबर का सुल्तान था, तो आप याद रखिए मामलूक वंश का या गुलाम वंश का गयासुद्दीन बलबन पूरा नाम था यहाँ पे। ब्लड एंड आयरन पॉलिसी अपनाई और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉलिसी या स्ट्रॉन्ग नीतियों में से आता है कि अपने जो दुश्मन है भाई उनको माफ तो कतई नहीं करना है ना। Which sultan introduce the concept of token currency, token मुद्रा, मतलब भारत में पहले टोकन मुद्रा नहीं चलती थी, बाद में टोकन करेंसी या टोकन मुद्रा लानी शुरू की। जब इन्होंने अपनी कैपिटल को दौलताबाद यहाँ पे शिफ्ट किया 1329 में दिल्ली से दौलताबाद शिफ्ट किया। अब बताइए, अब यहाँ पे टोकन करेंसी की बात की जा रही है। हालांकि टोकन करेंसी गोल्ड और सिल्वर के थे जिनको सरकार ने या वहां के लोगों ने खुद ही बनाना शुरू कर दिया। देखिए मोहम्मद बिन तुगलक इस क्वेश्चन का आंसर है और एमबीटी पूरे भारतवर्ष के ऐसे शासक हैं जिन्होंने जो भी कुछ अच्छा करना चाहा उसके बदले में ना हमेशा कुछ ना कुछ बुरा ही हुआ। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने पहली बार टोकन करेंसी 1329 में जारी यहाँ पे की थी। Which sultan took the title of Zille Ilahi, सबसे पहली बार किस सुल्तान के द्वारा जिल्ले इलाही की उपाधि और सजदा और पैवास परंपरा की शुरुआत की गई? जिल्ले इलाही क्या होता है भाई? जिल्ले इलाही मतलब आप सबसे ऊपर हो एंड आप जो है ना वो भगवान का रूप हो, है ना, जिल्ले इलाही। सजदा और पैवास क्या होता है? जब एकदम पैर छूने होते हैं लेट के, है ना, जब सामने राजा है या कोई भी है तो आप सिर को पैरों से लगाओगे यहाँ पे। अगेन नाइन्थ सुल्तान इसको बोला जाता है यहाँ पे। कि, किसकी बात कर रहे हैं हम? गयासुद्दीन बलबन, ठीक है, गयासुद्दीन बलबन। तो ये जो ये वाली जो प्रथा थी ना कि भाई पैर गिराने, पूरा लेट के पैर छूने हैं, ये गयासुद्दीन बलबन के द्वारा शुरू किया गया था। निम्नलिखित सुल्तान में से जौनपुर शहर की स्थापना किसने की? जौनपुर किसके द्वारा बनवाया गया था? सारे क्वेश्चन आपके दिल्ली सल्तनत के हैं, हालांकि टॉपिक वाइज मैं आपको कल कराऊंगी तो चीजें और भी क्लियर हो जाएंगी। तो कल मैं आपको सिर्फ स्लेव डायनेस्टी यानी कि गुलाम वंश जो है ना उसके क्वेश्चंस कराऊंगी, है ना। तो अभी आप सिर्फ इतना लर्न कर लीजिए।
किसके द्वारा जौनपुर शहर की स्थापना जो है वो की थी? तो किसकी बात कर रहे हैं भाई हम? फिरोज शाह तुगलक की याद कर रहे हैं। मोहम्मद बिन तुगलक की याद में फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर शहर की स्थापना करवाई थी, है ना। एफएसटी फिरोज शाह तुगलक ने मोहम्मद बिन तुगलक की याद में जौनपुर जो है ना उसको स्थापना यहाँ पे कराया। Which dynasty of Delhi Sultanate was of Afghan origin? Delhi Sultanate का कौन सा वंश अफगान मूल का वंश था, बताइए। Which dynasty of Delhi Sultanate was of Afghan ruling? तो अफगानी कौन थे इनमें से? खिलजी, लोधी, तुगलक या सैयद? इसके अलावा आपकी बस स्लेव डायनेस्टी रह जा रही है, बाकी तो आपकी सारी आ गई। तो बस ये बताइए इनमें से कौन अफगानिस्तान या अफगान के लोगों को बोला जाता था? लोधी वंशज कब से कब तक राज किए? 1451 से लास्ट 1526 जो है उसमें आपके ये अफगानी। अच्छा देखो ये भी कोई हमारे आ, वो नहीं थे, ये भी बाहर से ही आए थे। लोधी डायनेस्टी को हम अफगानी रूलर के नाम से जाने जाते हैं या अफगान के शासक बोले जाते हैं, लोग अफगान से आए थे। तैमूर इन्वेडेड दिल्ली, ये बताइए किस शासन काल में या किसके शासन काल में तैमूर ने दिल्ली पर आक्रमण किया? किसके शासन काल में तैमूर ने दिल्ली पे आक्रमण किया? मतलब कहते हैं ना भाई आदमी कितना ही अच्छा बनने की कोशिश करे लेकिन भगवान को नहीं पसंद ना तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। 1398 एडी की बात कर रहे हैं यहाँ पे, 1398 तैमूर भारत में कब आया था? 1398 के अंदर तैमूर लंगड़ा के नाम से जाना जाता था या तैमूर लंग के नाम से जाना जाता था। इंदस नदी को क्रॉस किया, मुल्तान जो है उसको कब्जे में लिया और सीधा दिल्ली की तरफ आया। उस समय शासक कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। इंदस नदी को क्रॉस करने के बाद जो मुल्तान वाला एरिया है उसको कवर करने के बाद दिल्ली पे आक्रमण करने के लिए ये आया। किस सुल्तान ने अपने शासनकाल में दर उल शिफा और दर दीवाने खैरात विभाग की स्थापना की, बताइए। Which Sultan established Dar ul Shifa and Diwane Khairat department in his reign? किसके शासनकाल में दरुल शिफा और दीवाने खैरात डिपार्टमेंट जो है ना वो बनाया गया था? किसने बनाया था? देखो दरुल शिफा क्या है, ये दवाइयों से रिलेटेड है और फ्री हॉस्पिटल से रिलेटेड है, राइट। दरुल शिफा, दरुल शिफा जो है ये हॉस्पिटल से रिलेटेड है। भाई फ्री में दवाइयां दीजिए ना, दवाइयां लेना बेसिक राइट है, फ्री में दवाइयां दीजिए। दीवाने खैरात जो है वो ऑर्फनेज के लिए बनाया था, जो भी बेचारे अनाथ लोग होते थे या जो महिलाएं होती थी, अनाथ बच्चे और महिलाओं के लिए बनवाया गया था। इससे आप समझ पा रहे हो ना कितना उदार होगा ये अगला आदमी। फिरोज शाह तुगलक की बात कर रहे हैं, ठीक है।
दारुल शिफा हॉस्पिटल्स हैं और दीवाने खैरात जो है ये क्या है, चैरिटी है, right. Who was the only sultan of Delhi Sultanate who died in a battlefield? पूरी दिल्ली सल्तनत जो 1206 से शुरू हो रही है और 1526 तक जा रही है, इसमें खाली एक ही राजा है जो लड़ाई में मरा, वरना कोई गिर के मर रहा है, कोई नेचुरल डेथ मर रहा है, कोई पोलो खेलते समय मर रहा है, ऐसे मृत्यु है सबकी। बैटल फील्ड में कोई भी नहीं मरा, खाली एक जने को छोड़ के। तो लोधी डायनेस्टी याद रखें, लोधी, लोधी इब्राहिम लोधी 1526 पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर से हारता है और वहीं अपने बैटल फील्ड में अपनी जान दे देता है। इब्राहिम लोधी की हम बात कर रहे हैं। Who amongst the following was the first successor of Iltutmish? निम्नलिखित में से कौन सा इल्तुतमिश का पहला उत्तराधिकारी था? क्वेश्चन जरा ध्यान से दीजिएगा आंसर, क्योंकि इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकता है। बठिंडा के पास, भटिंडा है ना, भटिंडा बोलते हैं ना, भटिंडा के पास रजिया सुल्तान की मृत्यु कर दी, हत्या कर दी गई थी। इसमें बहुत ही आ, दो तीन नाम आपके बड़े फेमस आएंगे, इनको मैं अभी आगे बता रही हूँ। पहले ही बताइए कौन था? नहीं नहीं नहीं, रुकुन रजिया सुल्तान, मैंने इसीलिए बोला रजिया सुल्तान आंसर नहीं देना, रुकुनदुन फिरोज। क्या याद रखना है? रुकुनदुन फिरोज। देखिए इल्तुतमिश ने रजिया को ही नॉमिनेट किया था, राइट, लेकिन आ, थोड़ी सी सिचुएशन और थोड़ी सी आ, एक थी ना उनकी शाह तुर्कन, शाह तुर्कन उनकी माता, इन्हें लगा भाई लड़की रजिया सुल्तान तो नहीं बनेगी, लड़का ही बनेगा रुकुनदीन फिरोज। रुकुनदीन फिरोज अपने चार महीने भी कंप्लीट नहीं कर पाए थे और रजिया सुल्तान बन गई थी। भारत में चमड़े के सिक्के का शुरुआत सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? थर्टीन सेंचुरी में मास स्केलिंग, मतलब पूरे भारत के अंदर चमड़े के सिक्के जो है वो डोल रहे हैं, मतलब इधर से उधर ट्रेडिंग की जा रही है। पेपर मनी से इंस्पायर थे जो कि चाइना में थी, चाइना में बनी हुई पेपर मनी से ना ये इंस्पायर्ड थे, लेकिन इन्हें ये समझ नहीं आया भाई वहां का सिनेरियो अलग है, यहाँ का सिनेरियो अलग है। यहाँ आप ऐसे सिक्के बनाओगे तो घर घर में सिक्के बनेंगे। चमड़े के सिक्के जो है ना, चमड़े के सिक्के जो है ना वो मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा बनाए गए थे। इन्हीं सिक्कों को लेके बहुत ही ज्यादा इशू हो गए थे क्योंकि घर घर में सिक्के जो है ना वो बनने लग गए। मतलब ऐसा वाला हो गया, नोट छप रहे हैं बाजार में 2500 के, आदमी घर में नोट बना रहा है, भाई सरकार परेशान है कि इतना लिक्विडिटी कहाँ से आ रहा है, क्या चल तो क्या ही रहा है। मोहम्मद बिन तुगलक। निम्नलिखित में से किसे भारत के तोते के रूप में जाना जाता था? बताओ, ये तो बहुत ईजी है। ये किसके समय में थे? स्कॉलर थे बहुत बड़े, इनको तोतिया हिंद के नाम से भी जाना जाता था। किसकी बात कर रहे हैं भाई? ये अकेले ऐसे पर्सन है जिन्होंने पांच शासकों का रूल या राज जो है ना वो देखा है, पांच शासकों का। तो अमीर खुसरो करके लिखे, अमीर खुसरो जो है ना वो उन पोएट में से हैं जिन्होंने मतलब पांच शासकों का राज लगातार जो है ना वो देखा। Who built the famous gateway Alai Darwaza Delhi के अंदर? बताओ अलाई दरवाजा किसके द्वारा बनवाया गया था? Who built the Alai Darwaza in Delhi? Alai Darwaza बहुत ही इजी है। कुबुत इस्लाम, कुबुत उल इस्लाम जो मॉस्क है दिल्ली की, मेहरौली के अंदर जो लोकेटेड है आपकी, वहां के लिए ये रास्ता जो है वो बनवाया गया था। मेहरौली। अलाई नाम अलाउद्दीन खिलजी से रिलेटेड है। 1311 में ये बनी थी, तो अलाउद्दीन खिलजी की हम बात कर रहे हैं, अलाउद्दीन खिलजी सी ऑप्शन। 1311 में अलाई दरवाजा जो है वो बनवाया गया था। अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? भाई यही क्वेश्चन आएंगे। एनटीपीसी और ग्रुप डी आपसे इतना एक्सपेक्ट करती है कि आप कम से कम बेसिक हिस्ट्री तो जान के आए भारत की, ताकि आपको पता लगे कि आज की सरकार या प्रेजेंट गवर्नमेंट से पहले कितनी सरकारें आई और चली गई या किसने क्या क्या बनवाया। अढ़ाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कौन सी साल में? 1192 सीई के अंदर। अढ़ाई दिन का झोपड़ा 1192 कुतुबुद्दीन ऐबक करके याद रखिए। The period between dash in Indian history is known as Delhi Sultanate period. अच्छा, कई बार मैंने रिपीट कर दिया, आप जल्दी से आंसर करा दीजिए। भारत के इतिहास में डैश एंड डैश के बीच का जो अवधि है वो दिल्ली सल्तनत काल जो है वो बोला जाता है। 320 है ना, 320 से ज्यादा ही हो गया ना ये पूरा, 320, 320 का जो शासक है पूरा का पूरा वो आपका क्या है, 1206 से 1526 के बीच में, ठीक है, 1206 से 1526 के बीच में दिल्ली सल्तनत जो है वो यहाँ पे राज करती है। मुगल साम्राज्य की नींव इब्राहिम लोदी को पराजित करने के बाद निम्न में से किस शासक के द्वारा लिखी गई जिसने लोधी राजवंश के अंत को चिन्हित कर दिया? मतलब लोधी वंश को अंत करना यानी कि दिल्ली सल्तनत जो है ना उसको पूरी तरीके से खत्म कर देना, किस शासक के द्वारा किया गया था? किस शासक के द्वारा, किस शासक के द्वारा? देखिए आज तो मिक्स ही कर रहे हैं हम क्वेश्चन, कल जो है वो डायनेस्टी वाइज करेंगे, तो कल मैं आपको गुलाम वंश जो है ना उसके क्वेश्चन कराऊंगी, तो वहां पे कई सारे जो आपकी चीजें रह गई है ना उनको हम कल पढ़ेंगे। बाबर करके याद रख लें, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अच्छा, बाबर को इनवाइट किसने किया था भारत में, ये भी बताओ एक बार। बाबर को भारत के अंदर इनवाइट किसने किया था? कहते हैं ना घर का वेदी लंका ढाई वाला हिसाब था। आप बाबर को इनवाइट ही क्यों कर रहे हो? आपको पता है ना लोधी डायनेस्टी के ही जान पहचान वालों ने, लोधी डायनेस्टी के ही लोगों ने बाबर को जो है वो भारत में इनवाइट किया कि भाई आइए हमको हराइए और अपनी सत्ता जो है स्थापित करिए। बाबर करके याद रख सकते हैं 1526 की लड़ाई। निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सी मुगल रॉयल हाउस की एक महिला द्वारा लिखी गई है, बताइए। इनमें से एक पुस्तक ना एक फीमेल के द्वारा लिखी गई है, फीमेल के द्वारा। हाँ, चाचा थे ना किसके, इब्राहिम लोदी के चाचा, वही वाला हिसाब था। देखिए वैसे भी अफगान हमारे सगे तो अफगान भी नहीं है, लेकिन कम से कम पीसफुली कर रहे थे। मुगल्स ने तो ये नहीं तो नहीं था ना कि मंदिर तोड़ रहे हैं, सब तोड़ रहे हैं, मस्जिद बना रहे हैं, ये वाला हाल नहीं था, आराम से शासक कर रहे थे। लेकिन मुगल्स का ये हुआ था कि भारत में आके भाई आप सारी चीजें तोड़ रहे हो यहाँ पे, है ना। हुमायूं नामा लिख लें, हुमायूं नामा गुलबदन बेगम के द्वारा लिखी गई थी, गुलबदन बेगम के द्वारा। इन्होंने अपनी जो ब्रदर हैं हुमायूं उनके लिए लिखी थी और उसमें अकबर का जिक्र भी किया गया था। निम्नलिखित में से कौन अकबर के दरबार में प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मूल नाम था? मतलब ये वाले क्वेश्चन जस्ट आपको ये प्रिपेयर कर रहा है कि आगे की कुछ क्लासेस में दिल्ली सल्तनत और उसके बाद मुगल वंश जो है ना वो हम करने वाले हैं, ठीक है। तो उससे पहले एक प्रायर आपकी टेस्टिंग, ताकि हम उसी के हिसाब से क्वेश्चंस जो है वो आपके बना सकें। Which one of the following Tansen, जिनका नाम क्या था? तो तानसेन का एग्जैक्ट सही नाम क्या था? रामा रामतनु पांडे, रामतनु पांडे। बाबर अपने पिता के संबंध में निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? मतलब बाबर जो थे उनकी मदर का साइड ये और फादर का साइड ये, ऐसे बोलते हैं ना। बाबर जो है वो हाइब्रिड थे यहाँ पे, तो कहा जाता है कि भाई अपनी मदर के साइड से ही तामरलेन, इसके तामरलेन या फिर तैमूर के नाम से जिसको जाना जाता है, और अपनी चंगेज खान या गेंगीज खान बोलते हैं ना, गेंगीज खान, अपनी मदर की साइड से चंगेज खान या गेंगीज खान, और तैमूर जो है वो अपने फादर की साइड से, राइट। खून में ही भरी पड़ी है, मतलब खून में भरा पड़ा है, लूटपाट मार और दूसरों की चीजें ना छीनना यहाँ पे। तो तैमूर जो है वो अपने फादर की साइड से तैमूर वंश से थे, और अपनी उनकी जो मम्मी थी वो चंगेज खान से अम्मी थी, मम्मी क्यों अम्मी थी वो चंगेज खान से। The Mughal emperor who wrote his autobiography, ऐसा सम्राट जिसने अपनी आत्मकथा लिखी वो कौन थे बताइए? ऐसे लोग जो अपनी आत्मकथा जो, ऐसा कौन सा शासक था मुगल दरबार का जिसने अपनी आत्मकथा जो है वो खुद से लिखी थी? मतलब इसी इसी किताब के अंदर जो उनकी खुद की किताब है बाबरनामा, बाबरनामा बाबर के द्वारा खुद के द्वारा लिखी गई थी, और इसी शासनकाल में उन्होंने अपनी इन्वेजन, किसने उनको इनवाइट किया, पानीपत की पहली लड़ाई को जिहाद घोषित किया, और कहते हैं ना एक दिन पहले शराब के सारे जो भंडार थे वो खोल दिए गए। भाई साहब आज जितनी शराब पीनी ना पी लो, जितना ऐश करना है ना कर लो, कल जीतना है, जिहाद है, या तो कर मरना है या जीतना है। तो अकबरनामा अकबर के खुद के द्वारा लिखी गई थी। 1582 ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर ने किस धर्म को विभिन्न धर्मों के सर्वश्रेष्ठ तत्वों के विलय के उद्देश्य से प्राप्त किया? मतलब सारे के सारे धर्म जो है ना उनको इकट्ठा कर लो। यहाँ पे रिलीजियन ऑफ गॉड के नाम से बोला, तो रिलीजियन ऑफ गॉड जो है वो कौन सा है बताइए?
हाँ, बाबरनामा तुर्किश लैंग्वेज में है, इन लोगों की जो लैंग्वेज है वो तुर्की हुआ करती थी। बाबर को तो दफनाया भी तुर्क में ही गया था, बाबर भारत में तो दफनाया नहीं गया था। बारह, हाँ, बारह कोई भी नहीं पसंद करता था, पसंद तो इनमें से कोई भी नहीं करता था। आप ये समझो, मुगल शासन में औरंगजेब और बाबर के द्वारा ये स्टेटमेंट दिए गए हैं कि भारत के लोग हमको बिल्कुल नागवारा हैं, है ना। ये स्टेटमेंट बाबरनामा के अंदर बाबर ने लिखा कि भारत के लोग जो हैं वो हमको नागवारा है। फिर भी आप 300 साल राज कर गए, मतलब 1500 से लेके 17 निकले नहीं, जब तक अंग्रेजों ने भगाया नहीं ना, ये लोग निकले नहीं। अकबर, बाबर, औरंगजेब, ये सारे जब तक अंग्रेज नहीं भगाए ना, ये भागे कोई नहीं। और कहते हैं कि भारत के लोग हमको पसंद नहीं है। जिस जगह के लोग आपको पसंद नहीं है, आप वहां पे 300 साल गुजार गए, वेरी गुड, है ना। ये बताइए, मुगल सम्राट अकबर ने किस धर्म को अब दीने इलाही बोलते हैं? ये दीने इलाही, देखो एक चीज मैं आपको बताती हूँ, पूरे शासनकाल में मुगल में दो लोगों को बहुत ही अच्छे से पोर्ट्रेट किया। अकबर भाई बहुत ही अच्छे, सारे धर्म को अपना रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, है ना। औरंगजेब बहुत ही बुरा, है ना, लेकिन औरंगजेब जैसा था वो वैसा अपने को दिखाता भी था, मतलब जैसा वो मेंटली फिजिकली है वो आपको वैसा अपीयरेंस भी देगा। अकबर अपोजिट लोगों में से है, प्यार से बोल के पीछे से छुरियां चला दो, है ना। कई लोग प्यार से बोल बोल के ना कत्ल कर देते हैं और सामने वाले को पता नहीं चलता। तो अकबर उनमें से है। अकबर ने सारे धर्म अपनाया, सारी महिलाओं से शादी की, जो भी बड़ी बड़ी रियासत थी हिंदू वाली उनसे शादियां करी धर्म का बोल के, पर वास्तव में किया क्या जा रहा है, आप दूसरे की सत्ता जो है वो अपना रहे हो। दीने इलाही अकबर जैसा था वैसा दिखता नहीं था, वो कुछ और था और दिखता कुछ और था, है ना। Who was the founder of Pallava? Akbar ने 50 से 60 हजार हिंदुओं का कत्लेआम करवाया था। 50 से 60 हजार हिंदुओं का कत्लेआम अकबर के द्वारा किया गया था। ये फैक्ट है और ये स्टेटमेंट है जो कई हिस्टोरियंस के द्वारा लिखी गई है। और अकबर ने खुद से ये बात लिखवाई थी कि मैंने खुद ने 50 से 60 हजार हिंदू हैं जो हिंदू जो है ना उनको मारा है। तो ये फिर रिलीजियस का दीन इलाही भी शुरू कर रहा है और मार भी रहे हैं हिंदुओं को। Who was the founder of Pallava dynasty? Pallava वंश का संस्थापक कौन था? सिंह विष्णु या सिम विष्णु के नाम से जाना जाता है। तल, तल में तमिलनाडु के पुदुकोट्टई के पल्लावरम कोकरनेश्वर मंदिर और थिरुकोकरनम में 5 सेल गुफाओं का निर्माण जो है वो किसने कराया? इसका आंसर मैं खुद ही बता देती हूँ, मतलब ये तो ऐसे है कि ये तो समझ ही कोई नहीं आ रहा तो कैसे पता लगेगा। महेंद्र वर्मन प्रथम करके याद रखिए, महेंद्र वर्मन प्रथम जो है ये आर्किटेक्चर ऑफ पल्लवा डायनेस्टी से बिलोंग यहाँ पे करते हैं, तो पल्लवा डायनेस्टी से है ये।
Right, during which Pallava king reign the Chinese travel Hiuen Tsang visited the Kanchipuram. देखो आपको वैसे तो पता ही है ना ह्यूएन सैंग किस समय में आए थे, हर्षवर्धना के समय में आए थे, जब नॉर्थ इंडिया में हर्षवर्धन थे। साउथ में किस डायनेस्टी, साउथ में पल्लवा डायनेस्टी उस टाइम चल रही है, और पल्लवा डायनेस्टी के कौन से राजा थे जो कि ह्यूएन सैंग ने जिस समय में विजिट किया था, तो ह्यूएन सैंग कौन से के समय आए थे, इसमें भी आपको नरसिंह वर्मन प्रथम ही याद रखना है, ठीक है। मतलब पहले में आपको महेंद्र वर्मन प्रथम और नरसिंह वर्मन प्रथम करके याद रखिए, नरसिंह वर्मन प्रथम, राइट। चालुक्य राजा विक्रमादित्य द्वितीय द्वारा मारे गए पल्लव राजा कौन थे? चालुक्य के राजा थे, नाम था विक्रमादित्य द्वितीय, है ना, विक्रमादित्य द्वितीय। पल्लवा के एक राजा को ना इन्होंने मारा, राजा का नाम क्या था यहाँ पे? परमेश वर्मन, ठीक है, परमेश्वर वर्मन द्वितीय करके। Who constructed the Kailash Nathar temple at Kanchipuram. South Indian history में आपको अलग से कराऊंगी, ठीक है, साउथ इंडियन। तो आपका सीक्वेंस यही है, दिल्ली फिर मुगल फिर साउथ indian history. कंचीपुरम में कैलाश नाथेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? नरसिंह वर्मन द्वितीय करके याद रखिए। Who took the title of Vatapi Konda? Vatapi Konda की उपाधि किस राजा के द्वारा ली गई थी? पल्लवा के राजा हैं, पल्लव डायनेस्टी के रूलर हैं ये। सिक्सटी सिक्स थर्टी से लेके six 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 eight AD तक उन्होंने ना यहाँ पे चालुक्य और बादामी और बातापी करके बोलते हैं ना, इन्होंने चालुक्य के जो राजा थे उसको हरा के बादामी जो है ना उसको अपने हाथ में लिया या अपने पूरे शासन में मिला लिया। तो यहाँ पे नरसिंह वर्मन प्रथम की यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो अब आप समझ गए होंगे, कल से आपकी क्लास जो है वो दिल्ली सल्तनत की एक्सप्लेनेशन है, यानी कि कल मैं आपको गुलाम वंश के टॉप twenty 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 five thirty question जो है वो कराऊंगी, जो बेस्ट होंगे एकदम से ना आपके। और उसके बाद हम हर एक डायनेस्टी के बारे में ना यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। आपकी अनअकैडमी के ऊपर शाम को 6 पीएम पे और 7 पीएम पे स्पेशल लाइव क्लासेस होती हैं। ये लाइव क्लासेस स्पेशल होती हैं, फ्री लाइव क्लासेस होती हैं, एमसीक्यूज होते हैं। और 6 बजे वाली क्लास में मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो करा रही हूँ, किस फॉर्म में, 30 क्वेश्चन के फॉर्मेट में। तो ये आप जरूर से अटेंड करिए। 7 पीएम की क्लास आपकी gk टेस्ट की होती है, वो आपके थोड़ा सा प्लस और अच्छा लेवल करके हम करते हैं, ताकि अगर एग्जाम के अंदर कभी भी क्वेश्चन मुश्किल आ जाए तो हम जो है ना उससे निपट पाए। शिप्रा 10 को कोड जो है ना वो आपको यहाँ पे देख 50 क्वेश्चन कराओ है, लर्न नहीं होंगे तुमसे 30 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन तो लर्न कर लो पहले, मतलब क्या बिल्कुल ये कोई ये वो है कि गिनती से तुमको बस पचास क्वेश्चन करा दो, वही आएंगे क्वेश्चन में, है। पढ़ लो पहले, जितना दिया उतना पढ़ लो। आज यहाँ पे याद रखिए, मैं आज आपको आ, इसकी पूरी पार्ट दे रही हूँ, थ्योरी दे रही हूँ, तो आज आपको ना ये दिल्ली सल्तनत की पूरी थ्योरी मिलेगी, उसको बहुत ही बढ़िया तरीके से आप रिवाइज करना ताकि आपके एग्जाम में कहीं पे भी कोई भी क्वेश्चन जो है ना वो छूटे ना, राइट। तो अभी के लिए guys thank you so much, मैं आपको मिलती हूँ कल की क्लास के अंदर इससे रिलेटेड। बाकी आपकी शाम की क्लासेस एज इट इज आप लोगों के सामने इंतजार कर रही हैं। तो।